हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है आप सबका आज की वीडियो में। तो आज हम एनवायरनमेंट के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि है hybodont sharks. तो शार्क्स क्या होती हैं पहले आपको वो पता होना चाहिए, फिर hybodont sharks का हम क्यों मेंशन कर रहे हैं आपको उसके बारे में नॉलेज होनी चाहिए। सबसे पहले तो शार्क क्या होती है, आपने सुना ही होगा, मूवीज़ देखी होंगी, शार्क, व्हेल ये सब देखा होगा, ये सब फिश होती हैं, ठीक है। तो शार्क क्या होती है, एक बहुत बड़ी, बहुत ज़्यादा डेंजरस एक सी फिश होती है, मतलब सी में पाई जाती है, जिसके बहुत ही ज़्यादा तीखे दांत होते हैं, ठीक है। अब आपको इन तीखे दांतों पे फोकस करना है क्योंकि इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। तो शार्क क्या हुई, a large often dangerous sea fish that has a lot of sharp teeth, ठीक है। बहुत बड़ी होती है, डेंजरस होती है, समुद्र में पाई जाने वाली फिश होती है जिसके बहुत तीखे दांत होते हैं, right. So why in news, अब ये न्यूज़ में थी क्यों, नाम क्या है, hybodont शार्क। सो जो इसके टीथ हैं वो राजस्थान के जैसलमेर में मिले हैं। तो बस न्यूज़ में इसलिए है कि इसके जो दांत हैं वो राजस्थान के जैसलमेर में मिले हैं। अब hybodont sharks के बारे में हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये एक एक्सटिंक्ट, सॉरी, एक्सटिंक्ट स्पीसीज़ हैं, ये मतलब ख़त्म हो चुकी हैं। एक्सटिंक्ट कौन सी होती हैं, जो बिल्कुल ख़त्म हो गई हैं, गायब हो गई हैं धरती से, ठीक है। तो ये क्या है, an extinct group of sharks, ठीक है। अब ये एक्सटिंक्ट हुई कब है, ठीक है, ये हुई है extinct at the end of Cretaceous period या क्रिटेशियस इरा। हम Jurassic age, Cretaceous age, Pleistocene period, ऐसे बहुत सारे, अ, इराज या पीरियड्स पढ़ते हैं, एपक्स भी नहीं कहते हैं, बट उसे भी हम अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे, अदरवाइज ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो ये एक अलग से काफ़ी अच्छा और काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इसे भी कभी डिस्कस करेंगे। बट अभी के लिए ये एक्सटिंक्ट कब हुई, ये क्वेश्चन भी आ सकता है। तो क्रिटेशियस इरा में हुई, वो टाइम कब था, 65 मिलियन ईयर्स अगो, राइट। तो एक बहुत छोटा सा Current Affair था, इसमें से बस ये बन सकता है कि कौन से, अ, शार्क के टीथ हमें राजस्थान जैसलमेर में मिले हैं, तो hybodont शार्क, ये किसी भी तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और अब ये एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं, क्रिटेशियस इरा के टाइम में एक्सटिंक्ट हो गई थी, वो टाइम कब था, 65 मिलियन ईयर्स अगो। सो ये एक Current Affair था एनवायरनमेंट सेक्शन का जो हमने आज डिस्कस किया है, कोई स्टैटिक पार्ट हमने आज डिस्कस नहीं किया है। तो आई होप जो मैंने आपको समझाया वो आपको समझ आया हो, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आपको पता है क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, सो दैट मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास डायरेक्ट नोटिफिकेशन आ जाए। और आप चाहें तो कोई फीडबैक दे सकते हैं कमेंट सेक्शन में, वीडियो को लाइक करें। And that's it guys, see you soon.